नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। बस चुनाव खत्म होने का इंतजार था। अगर चुनाव नहीं हो रहे होते तो पेट्रोल और डीजल की कीमतों की उछाल की मार से जनता की पीठ पर अब तक कई हमले हो चुके होते। 5 राज्यों का चुनाव खत्म हो गया है। 137 दिनों के बाद पेट्रोल और डीजल के दाम 80 पैसे प्रति लीटर बढ़ गए हैं। घरेलू Gas सिलेंडर की कीमतों में भी 50 रुपए का इजाफा हुआ है। कीमतों में होने वाले इन सारे इजाफे का दोष रूस और यूक्रेन के बीच चल रही लड़ाई पर डाल दिया जाएगा। एक हद तक यह बात ठीक भी है, लेकिन सारा दोष रूस और यूक्रेन पर डाल देना गलत होगा। यह बात ठीक है कि रूस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश है, तीसरा सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस उत्पादक देश है, जहां से हर रोज तकरीबन 50 लाख बैरल तेल का निर्यात होता है। अगर रूस युद्ध का भागीदार बनता है तो पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर इसका असर पड़ेगा। मगर सवाल यही है कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध को तो तकरीबन महीना भर होने जा रहा है, लेकिन इन दिनों में पेट्रोल और डीजल और रसोई गैस की कीमतें क्यों नहीं बढ़ी? आर्थिक जानकार का कहना है कि रूस और यूक्रेन की लड़ाई का असर यह हुआ है कि जब से लड़ाई शुरू हुई है तब से कच्चे तेल की कीमतों में कई तरह की उठापटक हुई है। कीमतों में 40% का इजाफा हुआ है। कच्चे तेल की कीमत बढ़कर $110 प्रति बैरल के आसपास पहुंच गई है। रूस और यूक्रेन के बीच की लड़ाई जितनी लंबे समय तक मौजूद रहेगी तब तक कच्चे तेल की कीमतें बढ़ती रहेंगी। भारत अपनी जरूरतों का तकरीबन 84% हिस्सा कच्चे तेल का आयात करता है। अगर चुनाव न होते और कच्चे तेल की कीमतों के आधार पर पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ती तो अब तक इनकी कीमतों में मौजूदा कीमत से 25 से 35 रुपए प्रति लीटर का इजाफा हो चुका होता। रसोई गैस की कीमतों में 400 रुपए का इजाफा हो गया होता। सरकार से यही सवाल है कि वह क्या करेगी। अगर वह चुनाव के लिहाज से कीमतों को बढ़ने से रोक सकती है तो चुनाव न होने पर क्या करेगी? क्या लोक कल्याण की भावना केवल वोट बैंक तक सीमित है? क्या सरकार का मतलब केवल यही होता है कि वोट बैंक के लिहाज से काम किया जाए? एक उदाहरण से समझिए। कच्चे तेल का दाम 1 दिसंबर 2021 को $68.87 था। उस वक्त दिल्ली में पेट्रोल का दाम तकरीबन 95 रुपए था। 7 मार्च 2022 को कच्चे तेल का दाम $139 प्रति बैरल तक पहुंच गया। इसका मतलब यह हुआ कि 102 दिनों में अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में कच्चे तेल के दाम में $70 तक बढ़ोतरी हुई है, लेकिन दिल्ली में पेट्रोल का दाम 95 रुपए प्रति लीटर पर ही टिका रहा।
सरकार ने पेट्रोल और रसोई गैस की कीमतें नहीं बढ़ाई। अब जबकि कच्चे तेल की कीमत $110 प्रति बैलर के आसपास आ चुकी है, तो सरकार ने कीमतें बढ़ा दी हैं। इसका मतलब यह हुआ कि सरकार के पास पर्याप्त तरीके हैं कि वह कीमतें नियंत्रित रखें, कीमतों को इतना ना बढ़ने दे कि कम आमदनी पर जिंदगी गुजार रहे लोगों की कमर टूट जाए। कहने का मतलब यह है कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में होने वाले इजाफे का पूरा दोष रूस और यूक्रेन की लड़ाई को देना उचित नहीं है। सरकार चाहे तो कीमत कम कर सकती है। सरकार ने पेट्रोल और डीजल पर पिछले 6 सालों में एक्साइज ड्यूटी के तौर पर 250% की बढ़ोतरी की है। सरकार ने एक्साइज ड्यूटी बढ़ाकर बम्पर कमाई की है। साल 2014-15 में petroleum सेक्टर के एक्साइज ड्यूटी से सरकार ने तकरीबन 99,000 करोड़ रुपए की कमाई की थी। पिछले 3 साल में petroleum सेक्टर में एक्साइज ड्यूटी पर कमाई के जरिए होने वाली कमाई का लेखा जोखा पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि पिछले 3 वर्षों के दौरान पेट्रोल और डीजल से साल 2018-19 में तकरीबन 2 लाख करोड़ रुपए, साल 2019-20 में तकरीबन 2,19,000 करोड़ रुपए और साल 2020-21 में तकरीबन 3,71,000 करोड़ रुपए इकट्ठा हुए हैं। यानी जब कच्चे तेल की कीमत कम थी तब सरकार ने पेट्रोल डीजल पर टैक्स लगाकर अपना खजाना भरने का भरपूर काम किया। अब अगर कच्चे तेल को लेकर विपरीत हालत बन रहे हैं तो सरकार इसे नियंत्रित भी कर सकती है। तेल की कीमतों में इजाफे की सबसे खराब बात यह है कि तेल से अर्थव्यवस्था के कारोबार का पूरा पहिया जुड़ा हुआ है। तेल की कीमतें बढ़ेंगी तो परिवहन की लागत बढ़ जाएगी, ट्रक से लेकर ट्रेन तक का किराया बढ़ेगा तो सभी तरह के कारोबार की लागत बढ़ जाएगी, बिजली की कीमत बढ़ जाएगी, उर्वरक यानी कि फर्टिलाइजर बनाने में पोटास और प्राकृतिक गैस का इस्तेमाल होता है। रूस और बेलारूस से पूरी दुनिया के पोटास का तकरीबन 73% उत्पादन होता है, इसलिए उर्वरक की कीमत बढ़ जाएगी। तेल की कीमत के बढ़ने का असर ऐसा है कि कारोबारी से लेकर किसान तक सब पर इसका असर पड़ेगा। भारत सरकार के इकोनॉमिक एडवाइजर काउंसिल के सदस्य नीलकंठ मिश्रा का कहना है कि महंगे होते कच्चे तेल और कच्चे तेल से जुड़े सामानों की वजह से अगले साल भर में भारत के इंपोर्ट बिल में तकरीबन 7.7 लाख करोड़ रुपए का इजाफा होने वाला है। यह मनरेगा के बजट के तकरीबन 10 सालों के बजट के बराबर है।
आर्थिक जानकारों का कहना है कि सरकार चाहे तो कच्चे तेल की वजह से बढ़े हुए खर्चे का भार खुद सहन कर सकती है। चुनाव की वजह से सरकार अब तक कच्चे तेल की बढ़ी हुई कीमतों का भार सहती आई भी है। अगर सरकार आम लोगों पर बढ़े हुए खर्च का भार नहीं डालेगी तो इससे राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। लेकिन प्रभात पटनायक जैसे आर्थिक जानकारों ने कई बार लिखा है कि राजकोषीय घाटे को ध्यान में रखते हुए सरकार को आम जनता पर बोझ नहीं बढ़ाना चाहिए। अगर कच्चे तेल की बढ़ी कीमत से बढ़ा खर्चा सरकार आम लोगों से वसूलती है तो हो सकता है कि अमीर आबादी तो इसे सहन कर ले, मगर कम आमदनी पर जीने वाले लोगों पर इसका बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। भारत की प्रति व्यक्ति प्रति माह औसत आमदनी महज 16,000 रुपए है, वह भी तब जब भारत घनघोर आर्थिक असमानता वाला देश है। केवल 1% अमीरों के पास देश की कुल आमदनी का 22% हिस्सा है और 50% गरीब आबादी के पास केवल 13%। ऐसी स्थिति में अगर सरकार कच्चे तेल की कीमत का भार जनता पर डालती है तो उन्हीं किसानों और मजदूरों पर सबसे अधिक बोझ पड़ेगा जिनके खाते में सरकार चंद पैसा डालकर वोट वसूलने की रणनीति अपनाते आई है। शुक्रिया, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। हमारी खबरों को पढ़ने के लिए आप हमारे Website न्यूज़ क्लिक से जुड़ सकते हैं और हमारे वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल न्यूज़ क्लिक को सब्सक्राइब कर सकते हैं।